Hi, this is Poonam Sharma and you are watching Sadbhavna News powered by RD Memorial Group of Institutions, Indore. Today we are going to talk about watermelon juice. वैसे तो बाजार में अब सालों भर तरबूज मिलने लगे हैं, पर गर्मियों में जो तरबूज हम खाते हैं उसका जवाब नहीं। यानी तरबूज खाने का सबसे सही समय होता है मध्य जून से मध्य अगस्त। इस समय मिलने वाले तरबूज पके भी होते हैं और मीठे भी। इसे खा भी सकते हैं और उसका जूस भी बनाकर पी सकते हैं। जानिए विधि।
इसे बनाना बहुत ही आसान होता है और ये हमें गर्मी से बचाने में भी बहुत मदद करता है। अगर आप चाहें तो तरबूज को काटकर उसमें हल्का सा नमक डालकर खा सकते हैं या फिर उसका जूस भी बना सकते हैं। तरबूज का जूस बनाना बहुत ही आसान है। इसे आप पाँच मिनट के अंदर बना सकते हैं और इसके लिए आपको सिर्फ चार सामग्री चाहिए। एक किलो तरबूज, दस बारह पत्ते पुदीना के, एक नींबू या फिर दो तीन चम्मच नींबू का रस ले लें और एक चम्मच काला नमक या फिर स्वादानुसार। आइए जानें बनाने की विधि। सबसे पहले तरबूज को छीलकर उसका लाल वाला भाग छोटा छोटा काट लें ताकि उसका जूस बनाने में ज़्यादा परेशानी ना हो। फिर इसे मिक्सी के जार में डालें और उसमें पुदीना पत्ता और नमक डाल दें। फिर उसको दो मिनट तक मिक्सी में पीस लें। फिर उसको छान लें ताकि उसका बीज निकल जाए और अब उसे सर्विंग ग्लास में निकाल लें। अगर आप चाहें तो उसे पुदीने के पत्ते से या किसी और चीज़ से डेकोरेट भी कर सकते हैं। जूस बनाते समय ध्यान रखिए कि तरबूज रसीला और लाल हो। अगर आपका तरबूज मीठा नहीं है तो आप उसमें थोड़ी सी चीनी भी मिला सकते हैं। अगर आपको ठंडा जूस चाहिए तो उसे थोड़ी देर फ्रिज में रख दें। आइस क्यूब का इस्तेमाल बिल्कुल भी ना करें, नहीं तो जूस का टेस्ट बदल जाएगा और वो पानी जैसा लगने लगेगा। तरबूज के जूस बनने के बाद इसे 10 मिनट के अंदर ही पी लें, नहीं तो ये खतरनाक साबित भी हो सकता है।